दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि Clean Flash कैसे करते हैं और Dirty Flash कैसे करते हैं। और मोस्ट ऑफ द सभी जनों को पता ही होगा कि Clean Flash कैसे करते हैं, क्योंकि जो भी बंदे हैं अपने चैनल पे पूरे व्यूअर्स अपने बिल्कुल प्रो बंदे, ओपी बंदे हैं, और जिनको नहीं आता उनको भी अपन सिखा देंगे, अपने चैनल पे सब कुछ हो जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं है। जो क्लीन फ्लैशिंग है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मैं आपको शॉर्ट में समझा दूंगा उसको कैसे करना है। लेकिन दिक्कत आती है Dirty flashing में, किसी का फ़ोन ब्रिक हो जाता है, किसी का फ़ोन वही बूट लोगों पे अटका रहता है। तो आज अपन बिल्कुल ज़बरदस्त मेथड बताऊंगा। ये रिस्की है बोलते हैं, लेकिन रिस्की नहीं है, अपन इसको बिल्कुल विदाउट रिस्की बना देंगे, ठीक है। चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगे। कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर दो, बंदा तुरंत हाजिर हो जाएगा आपकी हेल्प में। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले बात करते हैं Clean Flash की। इसमें क्या करना है, अपने फ़ोन को सबसे पहले रिकवरी में बूट करना है, वाइप वाले सेक्शन में जाना है, उसके बाद एडवांस वाइप पे जाना है और यहाँ पर आपको Dalvik cache system vendor data इन सबको सिलेक्ट करना है और सिंपली कर देना है स्वाइप, ठीक है। जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा, ये हो गया आपका Clean Flash. अब उसके बाद क्या करोगे, सिंपली आप यहाँ पे इंस्टॉल करोगे रोम, जो आपको रोम पसंद है वो वाली। तो ये मैंने सिलेक्ट कर ली पिक्सल यूआई 3.7, सिंपली इसको फ्लैश कर देता हूँ। तो फ्लैशिंग कंप्लीट होने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा, सक्सेसफुल। उसके बाद फिर से बैक जाना है और फिर से वाइप वाले सेक्शन पे जाना है, फिर फॉर्मेट डेटा पे जाना है और यहाँ पे टाइप करना है वाई एस। उसके बाद राइट बटन पे टिक कर देना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पे रीबूट सिस्टम का ऑप्शन आएगा और जैसे ही आप रीबूट सिस्टम पे क्लिक करोगे फ़ोन जो है चालू हो जाएगा। इसमें कोई दिक्कतें नहीं होती है क्योंकि ये Clean Flash है, ठीक है। यहाँ पे फ़ोन वगैरह अच्छे से बूट करता है, रोम वगैरह आ जाती है। तो ये हो गया हमारा Clean Flash, जैसे कि देख पा रहे हो पिक्सल यूआई 3.7 मैंने फ्लैश कर दिया है, ठीक है। तो इसको कहते हैं Clean Flash. अब बात करते हैं Dirty flashing की। Dirty flashing क्या होता है, एक वर्जन के रोम पर उसी का नेक्स्ट वर्जन को फ्लैश करना। एग्जाम्पल के लिए ये देख रहे हो, मेरा जो है पिक्सल यूआई 3.7 का वर्जन का मैं रोम यूज कर रहा हूँ, इसके ऊपर मैं पिक्सल यूआई 3.8 का रोम फ्लैश कर सकता हूँ। इसको कहते हैं Dirty Flash. लेकिन Dirty Flash करने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का ध्यान रखना है। पॉइंट नंबर वन, आपके फोन में डेढ़ जी बी का स्टोरेज फ्री होना चाहिए या फिर उससे थोड़ा भी ज़्यादा रहेगा तो भी बेटर है, ठीक है। पॉइंट नंबर टू, आपके फ़ोन में पिन, पैटर्न, पासवर्ड उन सभी को रिमूव कर लेना है। पॉइंट नंबर थ्री, आपके फ़ोन में जितने भी मैजिक मॉड्यूल्स वगैरह हैं उनको भी निकाल लेना है, हटा लेना है। उसके बाद point number four, most important point है, आपका फ़ोन डिक्रिप्ट होना चाहिए। अब डिक्रिप्ट क्यों? मैंने मोस्ट ऑफ द केसेस में देखा है जो फ़ोन डिक्रिप्टेड होता है और उसमें हम Dirty Flash करते हैं तो वो 99% वो फ़ोन Dirty Flash सक्सेसफुल हो जाता है, ठीक है। और इनक्रिप्शन में आपको काफ़ी दिक्कतें फेस करनी पड़ सकती हैं, ठीक है। एक तो आपका फ़ोन वही लोगों पे अटका रहेगा, वही वही घूमते रहेगा, या फिर फॉर्मेट डेटा करना पड़ेगा और डेटा उड़ जाएगा, ठीक है। लेकिन डिक्रिप्टेड फॉर्म में ऐसा नहीं होता है, आप अपने पूरे डेटा को बचा सकते हो। अगर कोई एक्सेप्शनल केस भी आ जाता है, मतलब अगर आपने Dirty Flash किया है और आपका रोम मतलब फ़ोन आपका बूट नहीं कर रहा है, वहीं पे बूट पे अटक गया है, तो भी आप उसका डेटा बचा सकते हो। सिर्फ इंटरनल स्टोरेज ही नहीं, उसमें का ऐप्स, उसमें का डेटा, ऐप्स के लॉगिन, ऐप्स के परमिशन, सब कुछ एज इट इज़ रहेगा, कुछ भी नहीं उड़ेगा, सब बचा सकते हो। लेकिन वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि डर्टी फ्लैश कैसे करते हैं विदाउट एरर्स, ठीक है, ध्यान दो, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरा जो रोम है वो पिक्सल यूआई है, वर्जन 3.7 पे रन कर रहा है। तो मैं यहाँ पर इसका नेक्स्ट वर्जन फ्लैश करके दिखाऊंगा, वर्जन 3.8। और हाँ, एक बात का याद रखना, ऐसा मत करना कि 3.6 है तो डायरेक्ट 3.8 फ्लैश कर दूंगा ना बेटा, ऐसा ना करियो, वरना एंड्रॉयड भैया नाराज हो जाएंगे, तनिक मुंह में दे देंगे वो। तो डर्टी फ्लैश करने के लिए हम आ चुके हैं कस्टम रिकवरी में। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है मैंने अपने फ़ोन में जो है पेन ड्राइव कनेक्ट कर लिया है, ठीक है, क्योंकि मेरा डेटा जो है वो पेन ड्राइव में है, यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पर जो है पिक्सल UI 3.7 ऑलरेडी इंस्टॉल है हमारे फ़ोन में, हमें इंस्टॉल करना है 3.8। सबसे पहले वाइप पे जाना है, एडवांस वाइप पे जाना है आपको, और यहाँ पर आपको डेल्विक और कैचे इन दोनों को सिलेक्ट करके सिंपली कर देना है स्वाइप, ठीक है। जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा, अब चलते हैं इंस्टॉल पर, और यहाँ पे हम इंस्टॉल करते हैं पिक्सल UI 3.8। सिंपली सिलेक्ट करना है और स्वाइप कर देना है। तो यहाँ पे फ्लैशिंग स्टार्ट हो चुका है। वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड करते हैं, काफ़ी टाइम लगेगा। तो जैसे ही फ्लैशिंग कंप्लीट हो जाएगा, सक्सेसफुल लिखा आ चुका है, ठीक है। अब क्या करना है, एक छोटा सा काम करना है आपको, फिर से बैक जाना है और यहाँ पर आपको जाना है माउंट वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पर आपको वेंडर को टिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद बैक जाना है, इंस्टॉल पे जाना है और यहाँ पर आपको फ्लैश करना है DFE, disable force encryption, इसको सिलेक्ट करना है, सिंपली स्वाइप कर देना है। ये जो DFE वाली फाइल है थोड़ी डिफरेंट भी हो सकती है फ़ोन के हिसाब से, तो आप गूगल पे सर्च कर लेना या फिर आपके टेलीग्राम वाले सपोर्ट ग्रुप में पूछ लेना। सभी अपने भाई है, सभी अपने सर है, हेल्प कर देंगे यार, ठीक है। तो जैसे ही फ्लैश हो जाता है उसके बाद आपको सिंपली रीबूट सिस्टम पे क्लिक कर देना है, फ़ोन जो है वो थोड़ी देर में चालू हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो फ़ोन जो है वो चालू हो चुका है। इस तरह से आप सक्सेसफुली डर्टी फ्लैश कर सकते हो, लेकिन याद रहे फ़ोन पहले डिक्रिप्ट होना चाहिए, उसके बाद ही इस मेथड को परफॉर्म करना है, ठीक है। अब फ़ोन को डिक्रिप्ट कैसे करते हैं इससे रिगार्डिंग वीडियो आपको आई बटन पे मिलेगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। और हाँ, आप पता कैसे करोगे कि आपका फ़ोन डिक्रिप्ट है या इनक्रिप्ट, तो सिंपल है, सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है, सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में जाना है और उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा इंक्रिप्शन एंड क्रेडेंशियल, उसको चेक करना है। वहाँ पे अगर लिखा होगा इन फ़ोन नॉट इनक्रिप्टेड मतलब फ़ोन डिक्रिप्टेड है, अगर फ़ोन इनक्रिप्ट लिखा है तो फ़ोन इनक्रिप्टेड है।